गुद्वर्निंग स्टूरेंट्स, मैं आपकी नई हिंदी टीचर हूँ, आज से आपको हिंदी मैं पढ़ाऊंगे, सबसे पहले बच्चों मैं आपको अपना परिचाय देदू, मेरा नाम है पूनम अगरवाल मैं, क्या नाम है मेरा पूनम अगरवाल मैं, अच्छे बचों, यूकेजी क्लास में और फर्स्ट क्लास में हिंदी में बहुत परिवर्तन आ जाता है, यूकेजी में हम सिर्फ आ, आ, ई, ई, कख, ग, ग, पढ़ते हैं, और कैसे पढ़ते हैं, आ से अनार, आ से आम, कासे कबूतर, खासे खरगोश, अब आप लेकिन कौन सी क्लास में आ करेंगे लेकिन हम ये जो आ से अनार और आ से आम है, इनको हम बोलेंगे स्वर, और कासे कबूतर, खासे खरगोश, यह हम बोलेंगे व्यांजन, और इनको हम सही ढंग से बिल्कुल प्रनौंस करना भी सीखेंगे, अब मैं आपको सही ढंग से प्रनौंसेशन बताती हूं, क इसको आप बार बार आसे अनार आसे आप नहीं बोलेंगे, सिर्फ क्या बोलेंगे? अ, आ, इ, इ, उ, उ, री, ए, अए, ओ, अउ, अं, अह, समझ भाया है बेटा? अब जो आज के लिए आपको ये सिर्फ को बार बार रिवाइस करना है और आज का आपका जो होमवर्ख है वो ये है कि आप सभी बच्चों को आपका परीचे याद होना बहुत जरूरी है। आपको अपने परीचे में सबसे पहले अपना नाम अपने पापा का नाम अपने मम्मी का नाम आप कितने साल के हैं आप कहां रहते हैं आपका पूरा पता क्या है और आपका मोबाइल नमबर क्या है ये आपको बहुत अच्छे से याद करना है और स्वर का बोलनी का और लि करना है लेकिन राइटिंग आपकी बहुत साफ होना चाहिए और प्रॉपर डिस्टेंस में होना चाहिए तो प्यारे बच्चों आज का जो पाठ है अमारा वो स्वर का था और स्वर आप बहुत अच्छे से याद करेंगे मेरा परिचय याद करेंगे और घर में रहेंगे सु अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, इ से एक, उ से उल्लू, उ से उंट, री से रिशी, ए से एडी, ए से एनक, ओ से ओक ली, आ से आरत, अ से ऑंगोर, आहा!